हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। आज का ये जो वीडियो है वो मैंने विशेष करके राजस्थान पुस्तकालय जो भर्ती या जो recruitment आने वाली है उसके लिए ये विशेष वीडियो बनाया है। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जब हम किसी एक स्टेट की अदर स्टेट के बारे में बात करते हैं तो वहाँ पे जो भी वैकेंसीज निकलती हैं वहाँ पर हमेशा उस स्टेट के बारे में वहाँ के पूरी हिस्ट्री, उसका पूरा एक इंट्रो क्या होता है, इन सबसे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आज का ये जो मेरा वीडियो है उसके द्वारा मैंने कई छोटी-छोटी सीरीज़ बनाई हैं जिसके द्वारा मैं राजस्थान की, राजस्थान को पूरा कवर करने वाली हूँ। तो जैसे कि इसका एक ये पहली सीरीज़ है जिसमें मैं राजस्थान एक परिचय नाम से स्टार्ट है। इसका जो पहला क्वेश्चन है वो क्वेश्चन है कि बावड़ियों का शहर किस नाम से प्रसिद्ध है। तो बूंदी नाम से बावड़ियों का शहर वो प्रसिद्ध है। ये जो क्वेश्चंस हैं बहुत ही सिलेक्टेड क्वेश्चंस हैं और ये हर बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। सेकंड क्वेश्चन, पीले पत्थरों का शहर उपनाम से राज्य का कौन सा नगर प्रसिद्ध है? तो इसका आंसर है जैसलमेर। ठीक है, देखिए एग्जाम में हमेशा उस स्टेट के बारे में, उसमें जो भी फेमस चीज़ें होती हैं उन सब के बारे में ज़रूर से ज़रूर पूछा जाता है। तो ये जी जो भी क्वेश्चंस हैं वो सारे बहुत ही सिलेक्टेड क्वेश्चंस हैं, तो आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यादव वंश का शासन राजस्थान के किस भूभाग पर था? तो करौली, जैसलमेर और हनुमानगढ़, ये तीन राज्यों में यादव वंश का शासन था। ठीक है, इसी प्रकार से और भी बहुत से ऐसे क्वेश्चंस हैं और बहुत सी ऐसी सीरीज हैं। मैं ह-, ये सीरीज़ वन है और आगे आने वाली जो सीरीज़ होंगी उनमें भी मैं आपको पूरे राजस्थान के कल्चर के बारे में, वहाँ के देवी देवताओं के बारे में, वहाँ पे कौन से ऑर्नामेंट्स यानी कि कौन से गहने, अ, स्त्रियाँ पहनती हैं, वहाँ के रीति रिवाज, इन सभी के बारे में आपको पूरा बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चंस के आंसर के साथ आपको बताऊंगी और पूरा आपका पेपर तैयार करा दूंगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के पहले एवं एकमात्र राज प्रमुख कौन थे? तो जयपुर, जयपुर के महाराजा सवाई मान सिंह। महाराजा सवाई मान सिंह जो थे वो राजस्थान के पहले एवं एकमात्र राज प्रमुख थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान के राजस्थान के प्रथम राज्यपाल कौन थे? तो राजस्थान के प्रथम राज्यपाल सरदार गुरुमुख निहाल सिंह थे। देखिए, हिंदी टाइपिंग में थोड़ा बहुत मिस्टेक हो जाती है तो उसको जो है इग्नोर करिएगा। मैंने पूरी कोशिश की है, एडिटिंग की है, बट थोड़ा बहुत फिर भी हिंदी में टाइपिंग अच्छे से नहीं हुई है, लेकिन फिर भी मैं बोल करके आपको वो बता देती हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के सर्वाधिक अवधि तक कार्य करने वाले मुख्यमंत्री कौन थे? तो वो थे श्री मोहनलाल सुखाड़िया। इनका नाम बहुत ही पॉपुलर हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य की प्रथम महिला मंत्री कौन थी? देखिए, प्रथम और प्रेजेंट इन दोनों के बारे में हमेशा पूछा जाता है। तो श्रीमती कमला बेनीवाल ये राजस्थान राज्य की पहली महिला मंत्री थी, याद रखिएगा इस चीज को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य की प्रथम विधानसभा के अध्यक्ष कौन चुने गए थे? तो आंसर है श्री नरोत्तम लाल जोशी। जो नरोत्तम लाल जोशी हैं वो राजस्थान राज्य की विधानसभा के पहले अध्यक्ष थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य की प्रथम महिला राज्यपाल कौन नियुक्त की गई थी? तो श्रीमती प्रतिभा पाटिल। श्रीमती प्रतिभा पाटिल जी को के बारे में हम सभी लोग जानते हैं, ठीक है, कि वो कौन थी। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि राजस्थान राज्य की प्रथम महिला विधानसभा अध्यक्ष बनने का गौरव किसे प्राप्त हुआ था? तो वो थी श्रीमती सुमित्रा सिंह। वीडियो अच्छा लग रहा हो तो फटाफट लाइक करते जाइए। लाइक करने के साथ ही साथ आप वीडियो को शेयर भी करते जाइए और जिन लोगों ने अभी तक ही मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो फटाफट इसको सब्सक्राइब कर ले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान की प्रथम महिला जिला प्रमुख कौन थी? तो श्रीमती नगेंद्र बाला। ठीक है, श्रीमती नगेंद्र बाला राजस्थान राज्य की प्रथम महिला जिला महिला थी। राजस्थान को आवंटित राज्यसभा सीटों की संख्या क्या है? कितनी है? दस है। लोकसभा में राजस्थान से निर्वाचित अनुसूचित जनजाति की पहली महिला सांसद कौन थी? श्रीमती उषा मीणा।
ठीक है, अगर कभी पूछा जाए कि राजस्थान में लोकसभा से निर्वाचित अनुसूचित जनजाति की पहली महिला सांसद कौन थी, तो श्रीमती उषा मीणा जी थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान से अनुसूचित जाति की प्रथम महिला लोकसभा सदस्य कौन थी? वो क्वेश्चन अलग था और ये क्वेश्चन अलग है। ठीक है, तो इसकी जो पहली महिला लोकसभा सदस्य कौन थी? श्रीमती सुशीला बंगार बांग बंगरू, बांगरू नहीं है, बंगरू है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान से निर्वाचित प्रथम महिला सांसद कौन थी? श्रीमती शारदा भार्गवी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान से राज्यसभा के लिए चुनी गई प्रथम महिला सदस्य कौन थी? श्रीमती शारदा भार्गव। राजस्थान से राज्यसभा के लिए चुनी गई, अगर क्वेश्चन आए कि राज्यसभा के लिए चुनी गई प्रथम महिला सदस्य कौन थी, तो वो थी श्रीमती शारदा भार्गव। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि राजस्थान में सर्वोदय आंदोलन के प्रणेता कौन थे? वो थे श्री गोकुल भाई भट्ट। श्री गोकुल भाई भट्ट जो थे वो वहाँ पे जो एक सर्वोदय आंदोलन हुआ था वो उसके प्रणेता थे। ठीक इसी प्रकार से नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान दिवस कब मनाया जाता है? हर जगह कोई ना कोई दिवस मनाया जाता है, तो उसी प्रकार से क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि राजस्थान में राजस्थान दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा राजस्थान दिवस 30 मार्च को मनाया जाता है। कहाँ मनाया जाता है? राजस्थान में मनाया जाता है। राजस्थान बहुत ही सुंदर जगह है, मैं वहाँ जा चुकी हूँ और बहुत ही बढ़िया जगह है और इतनी अच्छी अच्छी जगह है वहाँ पे कि बस उनको देखते ही रह जाओ। वहाँ के वस्त्र इतने बढ़िया बढ़िया हैं, कठपुतलियाँ वगैरह, इन सभी के बारे में मैं आपको बताऊंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राठ क्षेत्र किस जिले में है? तो अलवर, अलवर एक जगह है उसका नाम है, तो वहां पर राठ क्षेत्र है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य का बत्तीसवां जिला करौली कब अस्तित्व में आया? तो 19 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे यानी 19 जुलाई 1997 में जिला करौली जो है वो अस्तित्व में आया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट किस जिले में है? तो अगर क्वेश्चन आता है कि ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट ये कहाँ पर है, तो वो ज, जो राजस्थान में जो जोधपुर जिला है वहां पर ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट है। ठीक है, देखिए, वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ इसको जल्दी से जल्दी लाइक और शेयर ज़रूर से ज़रूर करिए। और अगर आपको नेक्स्ट वीडियो चाहिए, तो अपडेट रहना चाहते हैं तो जल्दी से जल्दी मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। राजस्थान से सर्वाधिक बार निर्वाचित राज्यसभा के सदस्य कौन थे? रामनिवास मिर्धा। ठीक है, ये सबसे अधिक बार जो है निर्वाचित हुए हैं। राजस्थान राज्य उपभोक्ता संरक्षण आयोग का गठन कब किया गया था? तो 26 मई 1988, यानी 26 मई 1988। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है प्राचीन ताम्रवती। देखिए ध्यान रखिएगा, प्राचीन ताम्रवती नगरी को वर्तमान में क्या कहा जाता है? तो उसको बोला जाता है आहड़। क्या बोला जाता है? आहड़। आहड़ के नाम से वर्तमान प्राचीन टाइम में यानी ओल्ड टाइम में क्या होता था, ताम्रवती बोला जाता था उस शहर को, लेकिन प्रेजेंट में उस शहर का नाम यानी कि ताम्रवती नगरी को क्या कहा जाता है? आहड़ बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान मंत्री परिषद में, राजस्थान मंत्री परिषद में मंत्रियों की जो अधिकतम संख्या होती है वो कितनी हो सकती है? वो जो मंत्रियों की संख्या है वो अधिक से अधिक कितनी हो सकती है? तीस हो सकती है, यानी कि तीस सदस्य ही वो राजस्थान मंत्री परिषद में हो सकते हैं। उसके बाद में राजस्थान का राज्य खेल क्या है? देखिए हर जगह का अपना अलग-अलग खेल होता है, तो ठीक उसी प्रकार से इसमें ये भी पूछा गया है कि आखिर राजस्थान का राज्य खेल क्या है? तो राजस्थान का जो राज्य खेल है वो है बास्केटबॉल। वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर करें। अगर आपका जो भी फीडबैक है वो उसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। आपके कमेंट्स, आपके फीडबैक से, आपके लाइक से मुझको इंस्पिरेशन मिलती है। Thank you.